Hello friends, welcome back to my gardening channel grow and bloom. दोस्तों बारिश हो गई है अभी कल इधर हमारी तरफ़ यूपी में, शाहजहाँपुर में मैं रहती हूँ। तो जिन एरियाज़ में बारिश और आंधी, वैसे भी मई जून में तो बहुत ज़्यादा आंधी और बारिश आती है पूरे उत्तर भारत में। तो जो ये मौसम रहता है ना, ये पौधों के लिए कभी-कभी बहुत मुश्किल पैदा कर देता है हम लोगों के लिए, हम गार्डनर्स के लिए। क्योंकि ये आंधी कल आई है तो इसने ऐसे मेरे गार्डन को तहस नहस किया है कि मेरा तो सुबह देख के ही मूड ख़राब हो गया है। यूँ समझ लें कि ये जो मेरे देखें, ये मेरे समर पिटूनियाज जो हैं वो जड़ से उखड़ गए थे। बिल्कुल मैंने देखा है तो वो जड़ से बाहर निकल गए, फिर मुझे उन्हें निकाल के फेंक ही देना पड़ा क्योंकि वो टूटे हुए थे तो दोबारा से वो ग्रो भी नहीं करने के थे और निकल गए। और जबकि ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहे थे, आप देख सकते हैं कितने सारे फ्लावर्स हैं इसमें। तो जो दो तीन मैंने फेंके हैं ना, उनमें भी बहुत सारे फ्लावर्स आए हुए थे। और अभी ये कम से कम एक महीने अच्छी फ्लावरिंग करते हैं, उसके बाद से खैर बेबी प्लांट्स तैयार करने थे इनके। इसके अलावा मैं जो ये इस तरह से ये जो मेरे विंका लगे हुए हैं, ये सारे जड़ से हिल गए हैं। ये देख रहे हैं, मैंने बस गलती करी है कि मुझे, मैंने इसके लिए लकड़ियाँ नहीं ढूंढी, जो भी कुछ स्टिक्स लगानी होती हैं इनके सपोर्ट के लिए, वो मैंने नहीं करा। तो अगर आपको, अगर आपके प्लांट्स को सेव रखना है ना, तो आप इनको जो थोड़े से लंबाई में हो जाते हैं प्लांट्स इस तरह से, और स्टेम जिनकी पतली होती है वो अपने आप को संभाल नहीं पाते, बैलेंस नहीं कर पाते, तो आप उनको सपोर्ट ज़रूर दे दें, वरना इसी तरह से प्लांट ख़राब हो जाते हैं, फिर टूट जाते हैं। तो बहुत सारे प्लांट्स में ये हुआ है मेरे। ये देखिए, इसको मैंने अभी अभी ठीक करा ये भी, और ये महाराज तो पूरा बिल्कुल गिरे हुए थे अभी, इनको तो उठा के मैंने दोबारा से मिट्टी में इनको खड़ा करा है, फिर मिट्टी ठीक करी है। तो इस तरह से जो पौधों की जो जड़ें हिल जाती हैं, इससे पौधे हमारे ख़राब हो जाते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें कि इनके जो है इन्हें सपोर्ट देकर इन्हें ऐसे पौधों को दे लगाना है, रखना है। इसके अलावा मैं जो कटिंग्स, अगर आपका पौधा कोई ख़राब हो गया है, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रही हूँ कि अगर आपका कोई पौधा ख़राब हो गया है तो उसकी कटिंग्स लगा दें आप तुरंत से, ताकि अगर पौधा ना बच पाए तो कोई बात नहीं, उसकी कटिंग से पौधे ग्रो हो जाएंगे। जैसे कि मेरा ये वाला प्लांट, इसकी एक ब्रांच टूट गई है, अभी मैं इसकी कटिंग्स लगाने वाली हूँ। एक ही कटिंग लगेगी शायद, हाँ एक ही लगेगी, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, मतलब जो ब्रांच है ये छोटी है, तो इसकी कटिंग लगा दूँगी। हालांकि प्लांट अभी आ, बिल्कुल सेफ़ है, कोई दिक्कत नहीं है इसको, बिल्कुल सही है प्लांट मेरा, इसको कोई समस्या नहीं है, लेकिन फिर भी इसकी कटिंग लगा दूँगी मैं, तो मुझे दूसरा प्लांट मिल जाएगा। इसी तरह से मैंने जेड की टोपियारी बना रही थी मैं, और ये देखिए इसका कैसे हाल ख़राब हुआ है, पूरा बास्केट नीचे गिर गया है ये।
ये छोटा सा टब था जिसको मैंने ये ऐसे इस तरह से सपोर्ट दे के ये बनाया था और उसके बाद में टोपियरी बन रही थी मेरी। और ये सब नीचे गिर गया, सब नीचे सब टूट गए सारे छोटे छोटे से जो plants थे ना, जेड की छोटी कटिंग्स आसपास लगाई थी, वो सब टूट के नीचे गिर गई, पूरा ख़राब हो गया। तो ये प्रॉब्लम जो है आती ही है। तो अगर आपके गमले ऊपर कहीं स्टैंड पे रखे हुए हैं और ऐसी जगह पे हैं जहाँ हवा आने पे वो गिर सकते हैं तो उन्हें हटा के नीचे रख दें कुछ दिनों के लिए, क्योंकि अभी ये Andhi और ये बारिश तेज़ हवा के साथ में ये तो रहने वाला है एक दो महीने तक। तो इस बात का बहुत ध्यान रखें कि आप अपने पौधों को कैसे बचाएंगे। इसी के साथ ही कुछ पौधे ऐसे होते हैं जैसे वाइन या मनी प्लांट जिस मान सकते हैं, मनी प्लांट टाइप के जो पौधे होते हैं, टिकोमा है, एलमंडा है, इस टाइप की वाइन जो होती हैं, इनको आपको सपोर्ट दे के ही चलाना है। अगर ये हल्का कहीं सपोर्ट में है, मतलब इनकी उतनी मजबूत आपने सपोर्ट नहीं दी है इनको, तो अभी आप उसको ठीक कर दें और अच्छे से उसको टाई अप कर दें ताकि जो पौधे हैं उनको कोई नुकसान ना हो, वरना लताएँ जो होती हैं हवा में फिर नीचे गिर पड़ती हैं, फिर उन्हें संभालना बहुत मुश्किल होता है। ये देखिए मॉस स्टिक में मैंने इनको बांधा हुआ, फिर मैंने अच्छे से इसे तार से लपेट दिया था ताकि ये गिरे नहीं। और बारिश के बाद एक बात का और भी ध्यान रखें, Andhi से तो जो पौधे ख़राब होते हैं उनको फटाफट से रेस्क्यू करना ही है कि किसी तरह से उनको बचा लें। अगर गमला टूट गया है तो दूसरे गमले में शिफ्ट कर दें, या पौधा गिर गया है तो उसे उठा के संभाल के लगा दें और उसे सपोर्ट दे दें। दोबारा से उसको अगर थोड़ा बहुत टूट भी गया है तो उसकी कटिंग्स लगा दें और पौधे को हील करने दें, जो भी अगर मदर प्लांट सही सलामत है तो। तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। इसके अलावा में जब बारिश होती है तो कई बार जो पुराने गमले होते हैं ना हमारे, उनके ड्रेनेज होल्स हैं बंद हो जाते हैं। तो क्या करना है कि आप देखना है बहुत ध्यान से कि किसी में अगर पानी भरा हुआ है, मतलब निकला नहीं है पानी, एक्स्ट्रा पानी भरा है, जैसे कि ये मेरा एक, एक प्लांटर है, इसमें इस तरह से पानी भर जाता है ये, तो मैंने अभी इसका निकाला है। तो अगर आपको बाकी किसी में देखें नहीं है पानी, तो अगर आपको लगता है कि आपका कोई गमला है जिसमें पानी नहीं निकल रहा है, ड्रेनेज होल जो है बंद हो चुका है, तो पहले तो ड्रेनेज होल ठीक करने की कोशिश करें, और अगर नहीं कर सकते इतना, अभी नहीं टाइम है, तो आप जाकर उस गमले का पानी निकाल देंगे ताकि गमले में पानी भरा ना रहे और पौधे को कोई नुकसान ना पहुँचे। तो इन सब बातों का बहुत ध्यान रखेंगे। बाकी बरसात के लिए कुछ बहुत महत्वपूर्ण जानकारी, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स होंगी जिनको मैं बारिश अभी जून लास्ट में जब बारिश तेज़ होने लगेगी उस टाइम मैं कोशिश करूँगी कि एक वीडियो बना के आप सभी को सभी से शेयर कर सकूँ।
क्योंकि बारिश में पौधों को बचाना भी, गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, इस समय भी पौधों को बचाना बहुत मुश्किल हो रहा है। और जब बारिश होने लगती है, जब पानी बहुत ज़्यादा भरने लगता है, उस समय भी पौधों को बचाना एक बहुत चैलेंज होता है कि किस तरह से पौधों को सेव करें ओवर मतलब पानी जो भर जाता है उसकी वजह से। कई कई दिन की बारिश होती है तो पता चले कई सारे पौधे शहीद हो जाते हैं। तो हमें इन सब बातों का ध्यान रखना है, अगर आपको गार्डन अपना खूबसूरत बना के रखना है और पौधों को हेल्दी रखना है तो थोड़ी सी बातों का तो ध्यान रखना ही पड़ेगा, थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो ये सारी जो टिप्स मैंने दिए हैं, इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए आप। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।